हेलो बच्चो आप सब कैसे हैं उम्मीद है सभी स्वस्थ और खुश होंगे आज हम पार चार कटपुतली का अध्धन करेंगे इसके कवी भवानी प्रसाथ मिर्श रहें इस इनकी हिंदी साहित्य एवं कविताओं में अच्छी पकड़ थी इन्होंने कटपुतली की मनह सिती और उसकी समवेदन शिलता का बड़ा ही मार्मिक चितरन किया है पहले पद में कवी कहते हैं कि कटपुतली गुस्से से उबल रही है वह अपने धागों से परिशान है उसे स्वतंत्र होना है उसे इन धागों का बंधन विल्कुल भी रास नहीं आ रहा है वह परिशान हो गई है वह कहती है कि उसे इन धागों से मुफ्ट कर दिया जाए और उसे उसके पैरों पर खड़े होने के लिए छोड़ दिया जाए दूसरे पद में कवी कहते हैं कि पहली कटपुतली की बात सुनकर दूसरी और भी कटपुतलीयां उसकी बात का समर्थन करने लगी उन्हीं भी स्वतंत्र होना था वे भी अपने मन से जीना चाहती थी वे कहती हैं कि बहुत दिन हुए उन्हें अपने तरीके से जिये हुए खुली हवा में सास लिये हुए आजादी के साथ रहे हुए और अपने पैरों पर खड़े हुए तीसरे पद में कवी ने पहली कटपुतली की मनास्तिती का बहुत ही अच्छा चितरन किया है वे कहते हैं कि पहली कटपुतली क्या सोच रही है जब पहली कटपुतली ने देखा कि सभी उसकी बातों का समर्धन कर रहे हैं तो वह सोचने लगी ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगने लगी क्यों मैं स्वतंत्र होना चाहती हूँ और क्यों मैं ही आगे हूँ, सब मेरे पीछे हूँ क्या मैं अपने पैरों पर खड़े होने में सक्षम हूँ ये मेरा मन कैसी सोच में डूब गया